मार्केट में आ चुका है साल 2022 का पहला Sovereign Gold Bond. यहाँ पर इस वीडियो में आपको कंप्लीट डिटेल्स पता चलेंगे साल के सबसे पहले Sovereign Gold Bond के बारे में। तो यहाँ पर आप इस वीडियो को पूरे अंत तक देखें ताकि आपको कंप्लीट डिटेल्स समझ में आ सके। यहाँ पर इस वीडियो में हम जानेंगे कि कैसे हम Sovereign Gold Bonds में अप्लाई कर सकते हैं, हमें क्या क्या बेनिफिट है Sovereign Gold Bond में इन्वेस्ट करने का, और साथ में यहाँ पर इंटरेस्ट पेमेंट डेट कब होगा, रिडम्पशन कब होगा, ये सारे डिटेल्स हम इस वीडियो में जानने वाले हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले हम इशू रिलेटेड नोटिफिकेशन देख लेते हैं जो कि आरबीआई की तरफ से आया है। यहाँ पर जैसे देखिए, ये नोटिफिकेशन आया है जनवरी सात 2022 को, और इस नोटिफिकेशन में आरबीआई ने डिक्लेयर कर दिया है Sovereign Gold Bond Series 9 का issue price. तो यहाँ पर जैसे देखिए, issue price जो डिटरमाइन होता है वो आरबीआई की तरफ से IBJA डिटरमाइन करती है। तो यहाँ पर जो IBJA रेट्स है उन्होंने यहाँ पर प्राइस डिटरमाइन किया है four seven eight six rupees per gram of gold. मतलब एक ग्राम के Gold Investment के लिए आपको आरबीआई को four seven eight six rupees देने पड़ेंगे। यहाँ पर ये जो रेट डिटरमाइन हुआ है वो डिटरमाइन हुआ है पाँच जनवरी, छः जनवरी और सात जनवरी को एवरेज आउट करके। तो यहाँ पर इस बेसिस पे यहाँ पर प्राइस डिटरमाइन हुआ है चार हज़ार सात सौ छियासी रुपये। अब जैसे यहाँ पर आपको हर एक ग्राम के लिए इतने रुपए देने पड़ेंगे। अब मान लेते हैं अगर आप दस ग्राम इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो आपको four seven eight six rupees into ten करना पड़ेगा, तब आपका इन्वेस्टमेंट अमाउंट पता चल जाएगा। अब जैसे देखिए, यहाँ पर इन्वेस्ट करने के कई सारे तरीके हैं, लेकिन इन्वेस्ट करने से पहले आप मुझसे एक सवाल पूछेंगे कि यहाँ पर इन्वेस्ट करने के हमें फ़ायदे क्या हैं। तो सबसे बड़ा फ़ायदा ये हो जाता है यहाँ पर इन्वेस्ट करने का कि आप जब sgb में इन्वेस्ट कर रहे हैं तो आप डायरेक्टली गोल्ड में एक तरीके से इन्वेस्ट कर रहे हैं, हम कह सकते हैं सरकार के नज़र में। यहाँ पर जब आप गोल्ड में इन्वेस्ट कर रहे हैं तो आपको गोल्ड के जो प्राइसेस इंक्रीज और डिक्रीज होते हैं उसके फ़ायदे मिलेंगे। साथ में आपको इस फेस वैल्यू अमाउंट पे टू पॉइंट फाइव परसेंट तक का एक्स्ट्रा इंटरेस्ट मिलेगा। ध्यान रहे यहाँ पर ये जो टू पॉइंट फाइव परसेंट का इंटरेस्ट मिलेगा वो टैक्सेबल होगा आपके रेगुलर टैक्स ब्रैकेट के हिसाब से। लेकिन जब यहाँ पर रिडम्पशन होगा, जैसे कि रिडम्पशन डेट हमेशा आठ सालों बाद होता है यहाँ पर आरबीआई की तरफ से, तो यहाँ पर जैसे ये sgb दो हज़ार बाईस जनवरी में रिलीज हो रहा है तो ठीक आठ साल बाद यहाँ पर रिडम्पशन किया जाएगा आरबीआई की तरफ से जनवरी दो हज़ार तीस में। तो जब यहाँ पर रिडम्पशन किया जाएगा तो उस समय जो भी आपका लॉन्ग टर्म प्रॉफिट होगा गोल्ड के इन्वेस्टमेंट पे वो फुली टैक्स फ्री हो जाएगा। यहाँ पर ये सबसे बड़ा फ़ायदा हो जाता है। साथ में इसके अलावा भी एक फ़ायदा है कि आप जब गोल्ड के प्राइस में इन्वेस्ट कर रहे हैं तो आपको किसी भी तरीके का जीएसटी का अमाउंट नहीं देना पड़ रहा है, जो कि काफ़ी ज़्यादा कॉस्ट आपका सेव कर देता है। साथ ही यहाँ पर आपको किसी भी तरीके का मेकिंग चार्जेस नहीं देना पड़ रहा। जैसे कि अगर आप गोल्ड ऑर्नामेंट्स खरीदते हैं तो वहाँ पर पचास परसेंट तक का मेकिंग चार्जेस भी हो सकता है, या फिर जैसा आप ऑर्नामेंट्स खरीदते हो उस हिसाब से मेकिंग चार्जेस रहेगा। लेकिन जब आप इन्वेस्टमेंट पर्पज से गोल्ड में इन्वेस्ट करने के बारे में सोच रहे हैं तो ये मेकिंग चार्जेस देने का कोई फ़ायदा नहीं होता।
तो यहाँ पर आप जब sgb में इन्वेस्ट करते हैं तो इस तरीके के मेकिंग चार्जेस भी यहाँ पर एप्लीकेबल नहीं होते, जिससे क्या होगा कि आप प्योरली gold के प्राइस में इन्वेस्ट कर रहे हैं। यहाँ पर gold के प्राइस में इन्वेस्ट करने से ये फ़ायदा होगा कि अगर इन केस gold का प्राइस बढ़ता है तो आपको एक्स्ट्रा बेनिफिट मिल जाएगा। तो अब जैसे यहाँ पर इन्वेस्ट कैसे किया जा सकता है ये हम जान लेते हैं। तो इन्वेस्ट करने के अभी कई सारे तरीके निकल चुके हैं, जिसके बारे में मैं एक डेडिकेटेड वीडियो बना दूंगा अभी के समय में। यहाँ पर अभी के लिए आप बस इतना जान लें कि यहाँ पर आप बैंकिंग मीडियम से अप्लाई कर सकते हैं Sovereign Gold Bonds में, साथ में अगर आप स्टॉक ब्रोकिंग फर्म से जुड़े हुए हैं तो आप उनके थ्रू भी अप्लाई कर सकते हैं, और या फिर आप चाहे तो आप मेरे थ्रू भी अप्लाई कर सकते हैं इस नंबर पर कॉन्टैक्ट करके। यहाँ पर जैसे अगर आप खुद से अप्लाई करना चाहते हैं तो आप नेट बैंकिंग में लॉगिन करिए, वहाँ पर इन्वेस्टमेंट ऑप्शन में आपको sgb बोलकर एक अलग सा सेक्शन मिल जाएगा, वहाँ से आप अप्लाई कर सकते हैं। या फिर अगर आपके पास Zerodha का डीमेट अकाउंट है या फिर अदर कोई डीमेट अकाउंट है तो उनको कांटेक्ट करके या फिर आप ऑनलाइन लॉगिन करके भी अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर जैसे कि अगर आप ऑनलाइन मीडियम से अप्लाई करेंगे तो आपको एक एक्स्ट्रा बेनिफिट मिल जाएगा। यहाँ पर ये जो एक्स्ट्रा बेनिफिट होगा वो पचास रुपये का डिस्काउंट होगा। इस हिसाब से जो आपका एक्चुअल प्राइस पड़ेगा वो four seven three six rupees per gram का पड़ेगा। अब जैसे आपके पास ऑनलाइन मीडियम अवेलेबल नहीं है तो आप सिंपली अपने बैंक ब्रांच में विजिट करिए। बैंक ब्रांच में विजिट करने के बाद आपको SGB application form लेना पड़ेगा बैंक ब्रांच में से और उसे फिल करके आप सिंपली सबमिट कर दीजिए, तो आपके नाम पर एक SGB सर्टिफिकेट इशू हो जाएगा जब अलॉटमेंट होगा। तो आप इस तरीके से भी इन्वेस्ट कर सकते हैं। लेकिन मैं आपको यहाँ पर सजेस्ट करूँगा, अगर आपके पास डीमेट अकाउंट है तो अपना डीमेट अकाउंट नंबर ज़रूर दें। यहाँ पर डीमेट अकाउंट नंबर देने से फ़ायदा ये होगा कि आप जब चाहे अपने sgb को सेकेंडरी मार्केट में सेल कर पाएंगे। यहाँ पर जैसा कि आपको बताएं, यहाँ पर आठ साल बाद रिडम्पशन होगा, तो इन केस मान लेते हैं कभी इन फ्यूचर आपको पैसों की ज़रूरत पड़ गई तो आप अपने sgb को सेल करके भी निकल सकते हैं। और या फिर अगर आप डीमेट अकाउंट में अपने sgb को रखेंगे तो आपको ईजिली लोन भी मिल जाएगा sgb के अगेंस्ट में। तो ये फ़ायदा हो जाता है डीमेट अकाउंट में sgb को होल्ड करने का। अगर आपके पास डीमेट अकाउंट नहीं है तो आप upstox के साथ अपना डीमेट अकाउंट भी ओपन कर सकते हैं या फिर Zerodha के साथ, जिससे आप चाहे उनके साथ ओपन कर सकते हैं। अब जैसे यहाँ पर आप इन्वेस्ट करना चाहेंगे तो आप इन्वेस्टमेंट कब से कब तक के लिए कर सकते हैं। तो यहाँ पर जो ये इन्वेस्टमेंट का टाइम दिया गया है वो जनवरी दस से लेकर जनवरी चौदह तक का दिया गया है। मतलब मंडे से फ्राइडे के बीच में आपको यहाँ पर sgb में अप्लाई करना पड़ेगा। इसके लिए भी टाइमिंग भी दिया जाता है जो कि दस से नॉर्मली पाँच बजे तक का रहता है। इस टाइमिंग के बीच में आपको यहाँ पर अप्लाई करना पड़ता है अगर आप ऑनलाइन मीडियम से अप्लाई कर रहे हैं। अगर ऑफलाइन मीडियम से अप्लाई कर रहे हैं जैसे बैंकिंग चैनल से, तो आपको थोड़ा पहले ही अप्लाई करना पड़ेगा।
अब जैसे यहाँ पर मैंने आपको बताया, यहाँ पर 2.5 परसेंट का एक इंटरेस्ट अमाउंट मिलता है। तो यहाँ पर ये जो 2.5 परसेंट का इंटरेस्ट अमाउंट है वो इस अमाउंट पे कैलकुलेट होता है। तो यहाँ पर इस हिसाब से अगर देखा जाए 2.5 परसेंट का इंटरेस्ट, तो यहाँ पर जो इंटरेस्ट अमाउंट निकल कर आता है वो करीब निकल कर आता है एक सौ उन्नीस रुपये पैंसठ पैसे। अब जैसे यहाँ पर आपका जो 2.5 परसेंट का इंटरेस्ट निकला वो एक सौ उन्नीस रुपये पैंसठ पैसे निकला। और यहाँ पर जो इंटरेस्ट पेमेंट होता है वो साल में दो बार होता है, मतलब हर एक छः महीने पे यहाँ पर इंटरेस्ट पेमेंट होगा। तो यहाँ पर आपको जैसे एक सौ बीस रुपये मान लेते हैं इंटरेस्ट मिल रहा है, तो आपको दो से डिवाइड करना, यहाँ पर जो आपका एक्चुअल इंटरेस्ट निकलेगा छः महीने का वो करीब निकलेगा फिफ्टी नाइन रुपीज़ एट्टी टू पैसे। तो ये इंटरेस्ट अमाउंट आपको हर छः महीने पे मिलेगा यहाँ पर इन्वेस्ट करने के बाद। अब जैसे ये इंटरेस्ट अमाउंट आपको कब कब मिलेगा ये भी हम जान लेते हैं। तो यहाँ पर ये जो इंटरेस्ट अमाउंट मिलेगा आपको अलॉटमेंट डेट के ठीक छः महीने बाद आपको मिलेगा। तो यहाँ पर जैसे देखिए अलॉटमेंट डेट है वो जनवरी 18 का है, तो इसके ठीक छः महीने बाद यानी कि फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, यानी कि 18 जुलाई को आपको यहाँ पर पहला इंटरेस्ट पेमेंट होगा। और ठीक छः महीने बाद यानी कि जनवरी 18 को आपको फिर से इंटरेस्ट पेमेंट होगा हर एक यूनिट पर। अब जैसे मान लेते हैं आप यहाँ पर sgb में अप्लाई कर दिए, ठीक है। जैसे एप्लीकेशन अगर आप ऑनलाइन मीडियम से कर रहे हैं बिना डीमेट अकाउंट के डिटेल्स दिए, तो आपको यहाँ पर sgb सर्टिफिकेट इशू होगा इसके ठीक चार से पाँच दिन के अंदर। जैसे जनवरी 18 के डेट में यहाँ पर sgb इशू किया जा रहा है, तो इससे दो से चार दिन के अंदर आपको sgb सर्टिफिकेट रिसीव हो जाएगा आपके मेल आईडी पर। तो इसलिए अपना मेल आईडी भी ज़रूर आप देना एप्लीकेशन फॉर्म में, ये बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। अब जैसे मान लेते हैं अगर आप डीमेट फॉर्म में अप्लाई कर रहे हैं इस sgb को, तो आपके डीमेट अकाउंट में इस डेट के पाँच से छः दिन के अंदर आपके सीडीएसएल अकाउंट या फिर एनएसडीएल अकाउंट में sgb यूनिट्स क्रेडिट हो जाएंगे। और ठीक 10 से 15 दिन के अंदर ये जो sgb आपको इशू किया जा रहा है वो मार्केट में लिस्ट भी हो जाएगा, जैसे जैसे कि एनएसई और बीएसई पर। यहाँ पर लिस्ट होने के बाद आप चाहे तो मार्केट से sgb खरीद भी सकते हैं या फिर आप चाहे तो मार्केट में sgb बेच भी सकते हैं। अब जैसे sgb मार्केट में खरीदना और बेचना कैसे, इसके डिटेल्स मैंने पहले भी प्रीवियस वीडियोस में दे दिए, लेकिन इस साल मैं आपके लिए एक और वीडियो अपलोड कर दूंगा sgb buying और सेलिंग के लिए। तो यहाँ पर आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके रखें ता-, ताकि आपको पता चल सके कि sgb खरीद और बेच कैसे कर सकते हैं हम सेकेंडरी मार्केट से। तो उम्मीद करता हूँ यहाँ पर आपको कंप्लीट डिटेल समझ में आ गए होंगे। अगर आपको कोई भी डाउट होता है तो आप वीडियो के नीचे ज़रूर कमेंट करें, मैं पूरी कोशिश करूँगा आपके कमेंट के रिप्लाई करने की।